Hi everyone, welcome back to my channel. ये वीडियो है active passive voice से रिलेटेड। तो आज के इस वीडियो में passive voice of all present tenses sentences का ये जो वीडियो मैंने आपको पार्ट वन में बताया था उसका ही यह सेकंड पार्ट है, ठीक है। तो आज के इस वीडियो में हम जानेंगे Present Continuous Tense के एक्टिव वॉइस sentences को passive voice में कैसे चेंज करते हैं। इस वीडियो में भी फुल मेथड होगा, जी हाँ, पूरे structures के साथ मैं आपको समझाऊंगी और वीडियो को आपको स्किप करके नहीं देखना है और ये वीडियो बिगिनर्स के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, तो एक बार इसे ध्यान से देखिएगा। चलिए शुरू कर लेते हैं Present Continuous Tense के साथ। Present Continuous Tense में जो एक्टिव वॉइस sentences होते हैं, यानी एक्टिव वॉइस sentences का जो structure होता है वो कुछ इस तरह से होता है। पहले की तरह सब्जेक्ट आता है, सब्जेक्ट के बाद अब चूंकि यह टेंस कॉन्टिन्यूस है तो कॉन्टिन्यूटी के लिए हमेशा is am are in helping verb का यूज़ करते हैं जब टेंस प्रेजेंट टेंस होता है, ठीक है। तो is एम आर के बाद हम लगाते हैं वर्ब की I N G form, जी हाँ, जिसे हम प्रेजेंट पार्टिसिपल फॉर्म भी कहते हैं, और फिर लास्ट में लगाया जाता है ऑब्जेक्ट। दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि किसी भी सेंटेंस में ऑब्जेक्ट के बाद कुछ अदर वर्ड्स भी आते हैं और पार्ट्स ऑफ स्पीच से रिलेटेड वो वर्ड्स कोई भी हो सकते हैं, तो उन्हें ही हम अदर वर्ड्स कहते हैं ऑब्जेक्ट के बाद, ठीक है। तो ऐसे कई सारे sentences होते हैं जहाँ पर अदर वर्ड्स ऐड कर लिए जाते हैं। अगर सेंटेंस आपका नेगेटिव है तो उसमें थोड़ा सा चेंज होता है, यानी नॉट लगाया जाता है। उसी तरह से सब्जेक्ट आएगा सबसे पहले, उसके बाद is am are helping verbs, फिर उसके बाद हम नॉट लगाते हैं क्योंकि सेंटेंस हमारा नेगेटिव होगा। नॉट के बाद हम लगाते हैं वर्ब की आईएनजी फॉर्म, वर्ब की आईएनजी फॉर्म में कोई चेंज नहीं आएगा। फिर उसके बाद ऑब्जेक्ट, और अगर कोई अदर वर्ड्स आए हुए हैं तो उन्हें हम ऐड कर देते हैं। तो जी ये है आपके एक्टिव वॉइस sentences का structure method जो कि Present Continuous Tense से रिलेटेड है। तो आइए दोस्तों अब कुछ sentences देख लेते हैं Present Continuous Tense के इसी structure को फॉलो करते हुए। पहला सेंटेंस आपके सामने, I am reading a book, मैं किताब पढ़ रहा हूँ या पढ़ रही हूँ। इसमें आई प्रोनाउन वर्ड है जो कि एक सब्जेक्ट है। फिर उसके बाद देखिए सब्जेक्ट के बाद हमें हेल्पिंग वर्ब लगानी होती है तो आई के साथ एम लगता है जो कि लगाया गया है। फिर हेल्पिंग वर्ब के बाद हम लगाएंगे वर्ब की आईएनजी फॉर्म जो कि यहाँ पर रीडिंग लगी हुई है, और लास्ट में है ऑब्जेक्ट अ बुक। अब यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि लास्ट में सेंटेंस में अदर वर्ड्स नहीं दिए गए हैं, तो ये डिपेंड करता है कंडीशन पर कि आपको अदर वर्ड्स ऐड करने हैं या नहीं।
Now come to the second sentence. He is singing an old song. वह एक पुराना गीत गा रहा है। इस सेंटेंस में भी ही आपका सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग इज हेल्पिंग वर्ब लगाई गई है। फिर उसके बाद वर्ब की आईएनजी फॉर्म यानी कि सिंग के साथ आईएनजी लगा दिया गया है, सिंगिंग। फिर उसके बाद लास्ट में एन ओल्ड सॉन्ग ये ऑब्जेक्ट यहाँ पर लगाया गया है। ध्यान रहे, ज़रूरी नहीं है कि ऑब्जेक्ट केवल वन वर्ड में हो, ऑब्जेक्ट आपका एडजेक्टिव के साथ भी हो सकता है। तो यहाँ पर एन ओल्ड सॉन्ग ये आपका पूरा ऑब्जेक्ट है। आई होप आपके समझ में आ गया होगा। आइए अब देखते हैं third sentence, they are not doing the exercises. वे व्यायाम नहीं कर रहे हैं। अब देखिए ये सेंटेंस थोड़ा अलग है क्योंकि यह एक नेगेटिव सेंटेंस है, इसमें नॉट का यूज़ किया गया है। सबसे पहले दे आपका सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट के बाद हेल्पिंग वर्ब लगाई जाती है, जैसा कि स्ट्रक्चर में मैंने आपको बताया था। आप देख सकते हैं ऊपर में ब्लैक कलर में सेकंड लाइन में इज एम आर यहाँ पर दे के हिसाब से यानी सब्जेक्ट के हिसाब से लगा दिया गया है। फिर आर हेल्पिंग वर्ब के बाद नॉट लगाया गया है, नॉट के बाद आएगी आपकी वर्ब की आईएनजी फॉर्म जो कि है डूइंग, और सबसे लास्ट में ऑब्जेक्ट को ऐड कर दिया गया है जो कि है दी एक्सरसाइजेस। ठीक है, तो आई होप sentences समझ में आ गए होंगे आपको Present Continuous Tense के जो कि एक्टिव वॉइस में थे। याद रहे यहाँ पर मैंने इंट्रोगेटिव Sentences को इंक्लूड नहीं किया है, जिसके लिए मैं अलग से वीडियो बनाऊंगी। चलिए अब हम Present Continuous Tense के इन एक्टिव वॉइस Sentences को passive voice में चेंज करते हैं, क्योंकि यही तो हमारा मेन टॉपिक है। तो चलिए सबसे पहले हम देखेंगे passive voice sentence का मेथड क्या होता है, स्ट्रक्चर क्या होता है। तो ध्यान से देखिए। तो शुरुआत करते हैं Present Continuous Tense के passive voice sentences की कैसे हम बनाते हैं। स्ट्रक्चर आपको मैंने यहाँ पर दे दिया है, अब इन्हें आपको ध्यान से समझना है। तो जब हम Present Continuous Tense के active voice sentences को passive voice में चेंज करते हैं तो वही रूल लगता है, ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट और सब्जेक्ट को ऑब्जेक्ट बना दिया जाता है। अब आप सभी की सुविधा के लिए, ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए और आप लोग कंफ्यूज ना हो, मैं बात कर रही हूँ उन बिगिनर्स के लिए जिन्होंने अभी passive voice पढ़ना शुरू किया है। ठीक है, तो कंफ्यूजन को कम करने के लिए मैंने यहाँ पे न्यू वर्ड का यूज़ किया है, यानी कि जब हम ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट में चेंज करेंगे तो उसे हम न्यू सब्जेक्ट बना देंगे और सब्जेक्ट को ऑब्जेक्ट में चेंज करेंगे तो उसे हम न्यू ऑब्जेक्ट बना देंगे। तो ध्यान से देखिए, सबसे पहली लाइन ब्लैक कलर में passive voice, न्यू सब्जेक्ट सबसे पहले आएगा, यानी हम ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट बना लेंगे तो उसे हम कहेंगे न्यू सब्जेक्ट। फिर उसके बाद हमें हेल्पिंग वर्ब लगानी है इज एम आर, पहले की तरह, जो कि Present Continuous Tense की हेल्पिंग वर्ब होती है। लेकिन अब यहाँ पर आपको चेंज करना है। अब चेंज क्या होगा, Is am are के तुरंत बाद आपको बीइंग का यूज़ करना है, यानी B E I N G वाला बीइंग, ठीक है। बीइंग के बाद आप लगाएंगे वी थ्री यानी कि वर्ब की थर्ड फॉर्म, जिसे हम पास्ट पार्टिसिपल फॉर्म भी कहते हैं। इतना समझ में आ गया। फिर उसके बाद हम लगाते हैं बाय प्रपोजिशन एज यूजुअल, जैसा कि हमें करना होता है पैसिव वॉइस सेंटेंसेस में। फिर बाय के बाद हम लगाएंगे न्यू ऑब्जेक्ट। अब यहाँ पर न्यू ऑब्जेक्ट का मतलब क्या है, हमने एक्टिव वॉइस सेंटेंस के सब्जेक्ट को ऑब्जेक्ट के प्लेस पे रख दिया है, जिसे हम न्यू सब्जेक्ट कह रहे हैं, ठीक है। तो ये आपका हो जाएगा अफर्मेटिव सेंटेंस का पैसिव वॉइस का स्ट्रक्चर, जिसके अकॉर्डिंग हम सेंटेंस बनाएंगे पैसिव वॉइस के। अब इसके बाद अगर हमारा एक्टिव वॉइस सेंटेंस नेगेटिव है तब हम क्या करेंगे, तब उसका स्ट्रक्चर थोड़ा सा बदल जाएगा। आइए देखते हैं। सबसे पहले वही न्यू सब्जेक्ट आएगा। न्यू सब्जेक्ट के बाद हम इज एम आर लगाएंगे। अब यहाँ पर आपको ध्यान देना है, चूँकि सेंटेंस हमारा नेगेटिव है इसलिए is am are in helping verbs को लगाने के बाद ही हमें नॉट लगाना है। नॉट के बाद फिर आपका बीइंग आएगा, यानी कि B E I N G वाला बीइंग। बीइंग को लगाने के बाद हम लगाएंगे वर्ब की थर्ड फॉर्म। वर्ब की थर्ड फॉर्म के बाद बाई लगाया जाएगा और लास्ट में न्यू ऑब्जेक्ट। अब यहाँ पर फिर से मैं आपको याद दिला दूं कि अगर Present Continuous Tense में एक्टिव वॉइस सेंटेंसेस में ऑब्जेक्ट के बाद कोई अदर वर्ड्स आए हुए हैं तो उन्हें आपको न्यू ऑब्जेक्ट के बाद ही लास्ट में ऐड करना है, ठीक है। तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो इस तरह से आप अफर्मेटिव और नेगेटिव इन दोनों ही सेंटेंसेस को पैसिव वॉइस में इन स्ट्रक्चर्स और मेथड के अकॉर्डिंग चेंज कर सकते हैं। तो चलिए फिर ऊपर दिए गए एक्टिव वॉइस सेंटेंसेस को हम यहाँ पर पैसिव वॉइस में चेंज करते हैं। तो जी सबसे पहला जो हमारा सेंटेंस था एक्टिव वॉइस का वो था I am reading a book, मैं एक किताब पढ़ रहा हूँ, ठीक है। तो ये सेंटेंस बहुत ही सिंपल है, इसे हम बनाएंगे पैसिव वॉइस में। तो जी पैसिव वॉइस सेंटेंस है आपका रेड कलर में, ध्यान से देखिए, a book is being read by me. अब मैंने आपसे कहा था कि ऑब्जेक्ट को आपको न्यू सब्जेक्ट बनाना है और सब्जेक्ट को आपको न्यू ऑब्जेक्ट बनाना है। तो वेरी सिंपल, ऊपर के एक्टिव वॉइस सेंटेंस में अ बुक आपका ऑब्जेक्ट है जिसे हम सब्जेक्ट के प्लेस पर रख देंगे। तो देखिए नीचे आप रेड कलर के सेंटेंस को देख सकते हैं जो कि पैसिव वॉइस में है। अ बुक यहाँ पर एक न्यू सब्जेक्ट बन गया है। उसके बाद हमें लगानी होगी is am are helping verb. तो अ बुक के हिसाब से हमने यहाँ पर इज हेल्पिंग वर्ब लगा दी है। अब यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि जब आप पैसिव वॉइस बना रहे हैं तो आपको इज एम आर के बाद बीइंग लगाना होगा। तो हमने B E I N G वाला बीइंग देखिए यहाँ पर ऐड कर दिया है, अ बुक इज बीइंग, ठीक है। बीइंग के बाद क्या आएगा, जी हाँ वी थ्री वर्ब की थर्ड फॉर्म जो कि हमने यहाँ पर लगा दी है रेड, ठीक है। वर्ब की third form read read read.
लिखी एक जैसी जाती है रीड की स्पेलिंग, लेकिन प्रोनाउंसिएशन चेंज हो जाता है। सेकेंड फॉर्म को हम रेड प्रोनाउंस करते हैं और थर्ड फॉर्म को भी हम रेड प्रोनाउंस करते हैं, ठीक। अब एक्टिव वॉइस सेंटेंस की तरफ देखिए आप, रीडिंग था, है ना, इसको हमने चेंज कर दिया रेड यानी वर्ब की थर्ड फॉर्म में। फिर रेड के बाद हमें लगाना है बाय, जी हाँ बाय प्रपोजिशन जो कि लगाई जाती है, और बाय के बाद हमने लास्ट में लगाया है न्यू ऑब्जेक्ट मी, ठीक है। मी यहाँ पर आपका न्यू ऑब्जेक्ट है जो कि एक्टिव वॉइस सेंटेंस में ये एक सब्जेक्ट था, ठीक। और एक्टिव वॉइस सेंटेंस जो कि आपका था सबसे पहला I am reading a book, इसमें आई जो है आपका सब्जेक्ट था, ठीक है। तो इसे हम ये भी कह सकते हैं कि ये सब्जेक्टिव फॉर्म में है और आई की ऑब्जेक्टिव फॉर्म होती है मी, जिसे हमने पैसिव वॉइस सेंटेंस में सबसे लास्ट में न्यू ऑब्जेक्ट के प्लेस पर लगा दिया है। तो ये बन गया है आपका passive voice sentence, a book is being read by me. तो चलिए अब जल्दी से देखते हैं second sentence active voice, he is singing an old song, वह एक पुराना गीत गा रहा है। अब इस सेंटेंस का पैसिव वॉइस पहले हम देख लेते हैं। नीचे की तरफ देखिए आप, रेड कलर में लिखा हुआ है an old song is being sung by him. अब इसका देखते हैं प्रोसीजर, हमने कैसे बनाया इसे। वही आपको रूल फॉलो करना है, सब्जेक्ट को ऑब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट बनाना है सबसे पहले। तो एक्टिव वॉइस सेंटेंस में हमारा जो ऑब्जेक्ट था वो क्या था, जी हाँ एन ओल्ड सॉन्ग, जो कि हमने यहाँ पर लिख दिया है एन ओल्ड सॉन्ग। फिर उसके बाद हमें लगानी है helping verb is am are में से कोई एक। तो यहाँ पर जी आपका एन ओल्ड सॉन्ग सिंगल, आपका सिंगुलर नंबर में सब्जेक्ट है तो इज लगाया जाएगा, इज हमने लगा दिया है। अब इसके बाद हमें बीइंग लगाना है क्योंकि सेंटेंस हमारा कॉन्टिन्यूस है, B E I N G being हमने यहाँ पर ऐड कर दिया। बीइंग के बाद आती है आपकी वर्ब की थर्ड फॉर्म, तो जी सिंग की थर्ड फॉर्म होती है संग, तो संग हमने यहाँ पर ऐड कर दिया है। अब वर्ब की थर्ड फॉर्म के बाद हमें लगाना होगा बाय, और बाय के बाद सबसे लास्ट में आएगा न्यू ऑब्जेक्ट, और न्यू ऑब्जेक्ट है यहाँ पर हिम। पहले की तरह यहाँ पर फिर से मैं बता दूं, न्यू ऑब्जेक्ट आपका एक्टिव वॉइस सेंटेंस से ही आया है, लेकिन एक्टिव वॉइस सेंटेंस में यह न्यू ऑब्जेक्ट एक सब्जेक्ट था जो कि था ही, ठीक है, यानी ही की ऑब्जेक्टिव फॉर्म होती है हिम। तो इस तरह से आपका ये सेंटेंस बन गया पैसिव वॉइस में, an old song is being sung by him. Very simple.
तो चलिए दोस्तों, सेकंड सेंटेंस के बाद अब हम इस वीडियो के सबसे लास्ट सेंटेंस को पैसिव वॉइस में चेंज करते हैं, जो कि एक्टिव वॉइस में था। They are not doing the exercises, वे व्यायाम नहीं कर रहे हैं। चलो इसे बनाते हैं पैसिव वॉइस। दी एक्सरसाइजेस ये आपका ऑब्जेक्ट था, जी हाँ, एक्टिव वॉइस में, तो इसे हम न्यू सब्जेक्ट में बना लेंगे। तो न्यू सब्जेक्ट आपका मैंने यहाँ पर लिख दिया है, पहले पूरा सेंटेंस पढ़ देती हूँ। The exercises are not being done by them, ये आपका सेंटेंस है। दी एक्सरसाइजेस हमने इसे न्यू सब्जेक्ट बना लिया है। दी एक्सरसाइजेस आपका एक्टिव वॉइस सेंटेंस में ऑब्जेक्ट था, अब न्यू सब्जेक्ट बन गया है। फिर उसके बाद इसी सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग हमें हेल्पिंग वर्ब लगानी है, इज एम आर में से कोई एक, तो यहाँ पर हमने आर को ऐड कर दिया है। माय डियर स्टूडेंट्स, अब यहाँ पर आप लोग बताइए मुझे कमेंट बॉक्स में कि मैंने यहाँ पर आर क्यों ऐड किया है। एक्सरसाइजेस आपका सिंगुलर नंबर नाउन है या फिर प्लूरल नंबर नाउन है, तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में आप बताइए मुझे। चलिए अब सेंटेंस पर आ जाते हैं। दी एक्सरसाइजेस आर यानी हेल्पिंग वर्ब लगा लेने के बाद अब हमें लगाना है नॉट, क्योंकि सेंटेंस है आपका नेगेटिव, यानी एक्टिव वॉइस सेंटेंस आपका नेगेटिव है। नॉट लगा दिया है हमने यहाँ पर। नॉट के बाद फिर हमें लगाना है being, B E I N G, being. Being के बाद लगाई जाती है वर्ब की थर्ड फॉर्म, जो कि हमने यहाँ पर लगा दी है डन। वर्ब की थर्ड फॉर्म के बाद बाई लगाया जाएगा। बाई के बाद हमने सबसे लास्ट में ऐड कर दिया है न्यू ऑब्जेक्ट देम, ठीक है। अब ये जो देम यहाँ पर न्यू ऑब्जेक्ट आप देख रहे हैं, ये एक्टिव वॉइस सेंटेंस का सब्जेक्ट था, जो कि था दे। फिर से मैं यहाँ पर आपको कहना चाहूंगी कि दे आपका सब्जेक्टिव फॉर्म है और दे की ऑब्जेक्टिव फॉर्म होती है देम, जिसे हमने पैसिव वॉइस सेंटेंस में ऐड किया है as a new object. I hope आप सभी को समझ में आ गया होगा। तो जी इस तरह से नेगेटिव पैसिव वॉइस बनकर तैयार हुआ, the exercises are not being done by them. उम्मीद करती हूँ आप सभी को समझ में आ गया होगा कि किस तरह से प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस के एक्टिव वॉइस सेंटेंसेस को हम पैसिव वॉइस में चेंज करते हैं। पूरा प्रॉपर वे में मैंने आपको स्ट्रक्चर मेथड बता दिया है। अब आप इसकी प्रैक्टिस कीजिए और एक्टिव पैसिव वॉइस के इस टॉपिक को पूरा पक्का सीख लीजिए। वीडियो अच्छा लगा हो दोस्तों तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। So that's all in this video. मिलती हूँ आपसे इस वीडियो के सेकेंड पार्ट में। So to be continue into the second part, keep watching. Thank you so much. Take care, bye bye.